Hello, welcome to my channel all exams. इस टेन मिनट शो वाले वीडियो में हम आज हिस्ट्री के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे, जो सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न देखते हैं, गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रॉलेट एक्ट 1919। रॉलेट एक्ट को ही काला कानून कहा था गांधी जी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्रमिज और जेंडरमिज कहा गया था? कालाशोक, घनानंद, महापद्मनंद। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा घनानंद को कहा गया था जेंडरमिज और अग्रमिज ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रथम राजधानी थी राजगृह। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा और बाद में पाटलिपुत्र को बनाया गया था। अगला प्रश्न है, जैन पर परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर थे? 22, 24, 10 या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 तीर्थकर थे जैन धर्म में। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को। इसका संबंध हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। गांधी इरविन समझौता का संबंध है सविनय अवज्ञा आंदोलन से। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन डायर। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919, अमृतसर की ये घटना है। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? Lord Canning, Lord Chelmsford, Lord Dalhousie, Warren Hasting. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन लॉर्ड चेम्सफोर्ड। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय ये भारत के वायसराय थे। कब से कब तक थे? 1916 से 1921 तक। अगला प्रश्न है, 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेबीलोन में। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, मोतीलाल नेहरू। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने ही कहा था महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता।
अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा की रचनाकार कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इकबाल। इकबाल थे सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचनाकार। अगला प्रश्न है, सिकंदर और पोरस की सेना निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा झेलम नदी के किनारे। झेलम नदी के किनारे युद्ध हुआ था सिकंदर और पोरस की सेना के बीच। अगला प्रश्न है, नंद वंश का संस्थापक कौन था? नंद वंश का संस्थापक था महापद्मनंद। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडियन ओपिनियन। इंडियन ओपिनियन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वायसराय कौन था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा first option Lord Linlithgow. First option इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शिशुनाग के द्वारा, जो शिशुनाग वंश का संस्थापक था शिशुनाग। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का किससे संबंध है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बौद्धों से। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस शासक ने बौद्धों के विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी धर्मपाल ने। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, धर्मपाल। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण यानी कि अपने प्राण त्याग दिए थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुशीनगर में। कुशीनगर कहाँ पर है? यूपी में। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी। लुम्बिनी नेपाल में। अगला प्रश्न है, बौद्ध बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? बौद्ध धर्म में पिटकों की रचना पाली भाषा में की गई थी। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, पाली। अगला प्रश्न है, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जांत्रिक। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति का संगीति को संरक्षण प्राप्त किया गया था? तृतीय बौद्ध संगीति, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक के द्वारा। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कहाँ पर? पाटलिपुत्र में।
अगला प्रश्न है, किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महावीर की माता कौन थी? महावीर की माता त्रिशिला। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और उनके पिता का नाम था सिद्धार्थ। और महावीर बुद्ध के जन्म का नाम था सिद्धार्थ और महावीर स्वामी के पिता का नाम था सिद्धार्थ। अगला प्रश्न है, प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन सा था? नालंदा, तक्षशिला, कन्नौज। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तक्षशिला सबसे प्राचीनतम विश्वविद्यालय था। अगला प्रश्न है, त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद को ही अध्यक्ष चुना गया था कांग्रेस का। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख किसने बनाया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के द्वारा ही भारत छोड़ो का प्रस्ताव का आलेख बनाया गया था। अगला प्रश्न है, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुशीम की हत्या की थी? अजातशत्रु, अशोक, कनिष्क। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा अशोक। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई थी। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन पण। पण एक चांदी का सिक्का हुआ करता था मौर्य साम्राज्य में। और दिनार मुद्रा का संबंध किससे है? गुप्त काल से। अगला प्रश्न है, कण्व वंश का संस्थापक कौन था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वासुदेव। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा कण्व वंश का संस्थापक। अगला प्रश्न है, बिंदुसार ने तक्षशिला में विद्रोह कुचलने के लिए किसको भेजा था? तक्षशिला में किसको भेजा था बिंदुसार द्वारा? अशोक को। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, अपने पुत्र अशोक को भेजा था। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? अशोक, बिंबिसार, अकबर या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिंबिसार। सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश दिए गए थे बिंबिसार के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन घोड़ा। घोड़ा है जो कि बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। और उनके जन्म का क्या प्रतीक है? कमल। कमल है जो कि उनके जन्म का प्रतीक हो जाएगा। और बुद्ध का जो प्रथम प्रवचन था उसको कहा जाता है धम्मचक्र प्रवर्तन, जो कि सारनाथ में दिया था।
ये थे सभी हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.